हेलो दोस्तों, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। आप सभी का स्वागत है मेरे साथ मेरे चैनल पे the secret teachers पे। और दोस्तों आज हम लोग अपनी current affair का बहुत इंपॉर्टेंट सेशन कर रहे हैं। current affair का सेशन I hope आप लोगों को अच्छा लग रहा होगा। अच्छा लग रहा है तो लाइक भी कर दिया करो, ठीक है, और उसके साथ साथ अपने दोस्तों को आप शेयर भी कर सकते हो। आज हम लोग अपनी न्यूज़ पे चलते हैं और न्यूज़ हम लोग ये है कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड है। सबसे पहले न्यूज़ आपके सामने होगी। एक, एक यहाँ पे बहुत आ, अच्छी खबर तो नहीं है। देखिए मुंबई का जो हॉस्पिटल है वो काफ़ी बड़ा वोकहार्ट हॉस्पिटल है, वो बेसिकली सील हो गया है। अब ये वोकहार्ट हॉस्पिटल सील क्यों हुआ है समझिएगा। यहाँ पे बेसिकली एक पेशेंट आया हुआ था जो नॉर्मल अपने आप को दिखाने के लिए आया था, लेकिन वहाँ पे क्या हुआ, जब वो गया पर्सन तो कुछ समय बाद पता चला कि वो कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव है। जो बीमारी है कोविड नाइन्टीन वो पॉजिटिव है। देखिए कोरोना वायरस एक वायरस है, ठीक है, लेकिन बीमारी कौन सी है, बीमारी उससे होती कोविड नाइन्टीन। तो कोविड नाइन्टीन वो पॉजिटिव था। तब तक ही जब तक पता चला तब तक ही कई मेडिकल स्टाफ में बहुत सारे लोग उसके कांटेक्ट में, सीधे सीधे कांटेक्ट में आ चुके थे। तो वो पूरा का पूरा जो आपका हॉस्पिटल है वोकहार्ट हॉस्पिटल, उसको ही सील कर दिया गया है, ठीक है। यहाँ पे मैं और बताना चाहूंगा कि जो केसेस हैं, नंबर ऑफ केसेस हैं इंडिया में, वो इस समय हो चुके हैं इकतीस हजार सात सौ सत्तासी केसेस हो चुके हैं। मतलब आप समझ लीजिए सीधे सीधा बत्तीस हजार केसेस हो चुके हैं। और जो मौतें हो चुकी हैं इस समय, वो मौत एक हजार प्लस पार कर चुकी हैं। लेकिन एक बात ठीक है, अच्छी है कि इसमें रिकवरी जो अपने भारत में इकतीस हज़ार या बत्तीस हज़ार जो केसेस हुए हैं, उसमें दस हज़ार लोग, लगभग मैं बात कर रहा हूं, लगभग दस हज़ार लोग रिकवर हो चुके हैं। तो एक एक पॉजिटिव खबर भी आ रही है कि रिकवरी रेट बहुत अच्छा है इंडिया का, ठीक है। अगर मैं बात करूं कि यहाँ पे जो टेस्ट हुए हैं, टेस्ट तो खासकर उतने नहीं हुए हैं जितने होने चाहिए थे, लेकिन फिर भी एक तरह से देखा जाए तो अपने भारत में जिस हिसाब से जनसंख्या और जिस हिसाब से लोग यहाँ का रहन सहन है, उसके हिसाब से यहाँ पे काफ़ी हम लोग का कंट्रोल में है। अच्छा, मैं एक और बात बताना चाहूँगा कि जो, जो तीन मई की खबर थी लॉकडाउन की, वो एक्सटेंड हो चुकी है, लेकिन वो ऐसे एक्सटेंड नहीं हुआ, वो सेंट्रल के तौर पे नहीं हुई, वो पंजाब राज्य ने अपना ऑफिशियली किया है, ठीक है। तो अगर पंजाब की बात करूं मैं, तो पंजाब ने अपना ऑफिशियली कर चुका है, उनतीस अप्रैल को वो अपना ऑफिशियली कर चुका है कि वो सत्रह मई तक, मतलब दो हफ्तों का और लॉकडाउन बढ़ा रहा है, सत्रह मई तक वो टोटल लॉकडाउन अपना कर रहा है, ठीक है। ये पूरे देश के लिए नहीं, सिर्फ पंजाब राज्य के लिए अभी तक है ऑफिशियली। इसके बाद बात करते हैं सेकंड न्यूज हमारी ये कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस आने वाली है। देखिए एक बहुत इंपॉर्टेंट आपके सामने है और यहां पे आपको एक आर्टिकल ध्यान रखना है एक सौ चौंसठ, ठीक है। अब मैं आपको बताऊंगा एक सौ चौंसठ आर्टिकल है क्या, लेकिन हम थोड़ा सा बात करते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस आने कैसे वाली है। एक्चुअल में अभी तो कोई चुनाव है नहीं, लेकिन महाराष्ट्र राज्य में अगर मैं बात करूं तो वहां पे कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस आने वाली है। अभी उद्धव ठाकरे का जो है कार्यकाल समाप्त हो रहा है चौबीस मई को। उद्धव ठाकरे इस समय महाराष्ट्र के सीएम है और चौबीस मई को उनका जो कार्यकाल हो जाएगा वो समाप्त हो जाएगा। अभी कोई इलेक्शन भी नहीं आने वाले और ना ही वो लेजिस्लेटिव असेंबली के कोई सदस्य हैं और ना ही लेजिस्लेटिव काउंसिल के, ठीक है।
लेजिस्लेटिव असेंबली मतलब विधानसभा और लेजिस्लेटिव काउंसिल मतलब विधान परिषद, वहाँ पे दोनों चीज चलती हैं, ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है। अच्छा, यहाँ पे एक बात करते हैं कि आर्टिकल 164 क्या है। 164 आर्टिकल ये कहता है कि एक राज्य का एक सीएम होता है, ठीक है, जो वहां का लोकतांत्रिक रूप से चुना जाता है और वही उसका कार्यभार बेसिकली संभालता है। राज्यपाल एक समझ लीजिए कठपुतली की तरह होता है, जैसे कि अपने राष्ट्रपति होते हैं, मैं कह नहीं रहा हूं सीधे सीधे, लेकिन एक तरह से आप मान सकते हो। देखिए, किसी भी देश में पावर, लोकतांत्रिक देश की बात कर रहा हूं मैं, किसी भी लोकतांत्रिक देश में या डेमोक्रेटिक देश में पावर उसी के पास होती है जो लोकतांत्रिक रूप से चुन के आता है, मतलब जो पीपल के द्वारा, जो लोगों के द्वारा चुन के आता है, उसी के पास ही एक्चुअल पावर होती है। अगर वहां के राष्ट्रपति, जैसे अमेरिका में क्या है, अमेरिका के जो राष्ट्रपति हैं वो आ, सीधे डायरेक्ट चुन के आते हैं लोगों के द्वारा, तो उनके पास एक्चुअल पावर होगी। यहाँ पे अपने अपने कंट्री में क्या है, अपने कंट्री में जो प्राइम मिनिस्टर है वो डायरेक्ट चुन के आते हैं लोगों के द्वारा, तो उनके पास एक्चुअल पावर होती है। जैसे राज्यों की बात करें तो राज्यों में क्या होता है, सीएम जो है डायरेक्ट चुन के आते हैं, तो सीएम के पास पावर होती है। तो आर्टिकल 164 क्या कहता है कि एक राज्य का एक सीएम होगा, ठीक है, और उसके बाद one two three four annexure है, जिसमें आर्टिकल एक सौ चौंसठ का चार क्लॉज क्या कहता है, एक सौ चौंसठ का चार कहता है कि अगर कोई सीएम या फिर कोई मंत्री पद पे बैठा हुआ है, वो अगर छह महीने के अंदर किसी सदस्य का, किसी चाहे विधानसभा, चाहे लोकसभा, चाहे या फिर बोले तो राज्यसभा, या फिर उसके बाद में बोले या फिर आपकी जो लेजिस्लेटिव असेंबली है, लेजिस्लेटिव काउंसिल, उसका सदस्य नहीं है और वो किसी मंत्री पद पर बैठा हुआ है और छह महीने तक उसने कोई भी चुनाव नहीं किए, चुनाव नहीं वो किया है या नॉमिनेट नहीं हुआ है, तो उसको अपने पद से इस्तीफा देना पड़ेगा, ठीक है। अभी क्या है, लेजिस्लेटिव असेंबली के तो चुनाव होने नहीं वाले हैं, लेजिस्लेटिव काउंसिल में बेसिकली क्या है, उनको सीट मिल सकती है, लेकिन यहां पे पेंच क्या फंस गया है, पेंच ये फंस गया है कि जो भगत सिंह कोश्यारी हैं, महाराष्ट्र के गवर्नर हैं, उन्होंने नॉमिनेशन देने से अभी मना कर दिया है कि वो नॉमिनेशन नहीं देंगे किसी को, और इस पे सुप्रीम कोर्ट में वो भी नहीं दिया जा सकता, केस भी नहीं दिया जा सकता, क्योंकि आर्टिकल चौंसठ के चार में लिखा हुआ है कि वो जो अधिकार है वो बेसिकली आपका क्या कहते हैं, जो वहां के गवर्नर है उन्हीं का अधिकार है, इसमें जो है कोर्ट किसी भी तरह का हस्तक्षेप नहीं करेगी, ठीक है। तो अभी यहाँ पे उद्धव ठाकरे जी ने क्या किया है, जो अपने पीएम है उनको खत लिखा है, उनसे कांटेक्ट किया है कि ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस है उसको थोड़ा सा संभाला जाए और आप उनसे कहिए भगत सिंह कोश्यारी जी से कि वो मुझे नॉमिनेट कर दें। अब यहाँ पे पीएम को रोल क्या है समझिएगा, पीएम का रोल ये है कि यह आप सभी को पता है कि जिसकी सेंट्रल में गवर्नमेंट होती है, ठीक है, उसी के ही राज्यपाल हर राज्यों में नियुक्त होते हैं, ज्यादातर वही होता है, ठीक है। तो भगत सिंह कोश्यारी भी बीजेपी से रिलेट करते हैं, तो अब ये और पीएम भी बेसिकली बीजेपी से बने हुए हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूं बीजेपी के पीएम है, मैं कह रहा हूं बीजेपी से बने हुए पीएम, ठीक है। तो अब बेसिकली पीएम भाजपा भाजपा आपस में मानेगी तो उसी की बात है कि जो है देखते हैं आगे जाके क्या होता है कि पीएम बात मानते हैं या नहीं मानते हैं, ठीक है।
चलिए अगली न्यूज़ में चलते हैं। यहाँ पे मैं एक्सप्लेनेशन की खबरें हैं और एक ग्राफ है जो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। ऐसे अलग-अलग राज्यों के ग्राफ हैं, महाराष्ट्र, गुजरात, ठीक है, यूपी, कश्मीर, हर जगह के अपने ग्राफ हैं। और ये किसके ग्राफ है? कोविड नाइन्टीन के बेसिकली ग्राफ है। तो यहाँ पे आप लोग ग्राफ देखिएगा। पहले मैं महाराष्ट्र का ग्राफ दिखाता हूँ जिसमें सबसे ज्यादा नंबर ऑफ केसेस हैं। यहाँ पे मैं अगर टेस्ट की बात करूँ, महाराष्ट्र की बात कर रहा हूँ सिर्फ, तो टेस्ट हैं एक लाख नियर अबाउट उनतीस हजार जो टेस्ट हुए हैं। और अगर मैं बात करूं यहाँ पे डेथ कितनी हुई है, तो डेथ हो चुकी है चार सौ और रिकवरी कितनी हुई है तेरह सौ अट्ठासी, ठीक है। और टोटल नंबर ऑफ केसेस कितने अभी तक पाए गए थे, अभी तक मैं बात करूं तो नौ हजार तीन सौ अट्ठारह, जिसमें से चार सौ डेथ हुई है और रिकवरी रेट तेरह सौ समथिंग है, ठीक है। तो रिकवरी रेट भी उतना अच्छा नहीं है और डेथ भी थोड़ी सी ज़्यादा हुई है, तो इसलिए महाराष्ट्र जो है वो सबसे नंबर वन पे है अभी मामलों में, कोविड नाइन्टीन के मामलों में, ठीक है। इसी तरह मैं आपको और भी ग्राफ दिखा देता हूँ, जैसे गुजरात का देख लीजिएगा, ठीक है, गुजरात का देखिएगा, गुजरात में जो to-, number total of number cases हैं वो तीन हज़ार सात सौ चौहत्तर है, मतलब नियर अबाउट चार हज़ार आज के आज तक कल तक पहुंच जाएंगे, ठीक है। इसके बाद सब और और ग्राफ देखिएगा, दिल्ली के भी ग्राफ देखिए, यूपी के भी ग्राफ देखिए, मैं आपको देता जाऊंगा लाइन वाइज लाइन वाइज। आप पर्टिकुलर जो भी राज्य का है आप उसको पॉज करके देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको सबके देखेंगे, दिल्ली है, गुजरात है, महाराष्ट्र है, ठीक है, मध्य प्रदेश है, आंध्र प्रदेश है, तमिलनाडु है, केरला है, इसके साथ साथ आपका गोवा, गोवा में तो बेसिकली केस नहीं है, ठीक है ना। और भी जितने भी राज्य हैं आपका पर्टिकुलर दिख रहे होंगे, आप वहां पे पॉज करके देख सकते हैं, ठीक है। आगे, अगली न्यूज़ पे चलते हैं हम लोग। अगली न्यूज़ है, थर्ड न्यूज़ है, इंग्लैंड की न्यूज़ है। देखिए ये बेसिकली एक अच्छी न्यूज़ है और ये लोग किस तरह से सोचते हैं अपने इंडिया में मुझे नहीं पता, पर देखिए एक बहुत खूबसूरत न्यूज़ है। यहाँ पे एक खूबसूरत न्यूज़ क्या है, यहाँ पे जो प्राइम मिनिस्टर हैं यूके के, मतलब इंग्लैंड के, बेसिकली इंग्लैंड के जो प्राइम मिनिस्टर हैं बोरिस जॉनसन, उनकी जो फियांसे हैं, पत्नी नहीं बोल रहा हूं मैं, जो फियांसे हैं कैरी सेमोंड, नाम ध्यान रखिएगा, कैरी सिमोंड नाम की जो उनकी फियांसे हैं, उन्होंने अभी अभी एक बेबी को जन्म दिया है, ठीक है। उनके ठीक होने के जस्ट दो दिन बाद उन्होंने अपना ये जो, जो न्यूज़ है उसको पूरी तरह से सामूहिक कर दी है, ठीक है। तो उन्होंने एक बेबी को बर्थ दिया है और अभी उनकी पत्नी नहीं है, उन्होंने बोला है कि वो जल्द ही शादी कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अपने इंडिया में पता नहीं किस वजह से देखा जाता है, किस नज़र में, लेकिन एक बात समझिएगा कि जो लव होता है या फिर प्यार होता है उसका कोई भी आप किसी तरह से आप उसको इन्वेस्टिगेट नहीं कर सकते या किसी या बुरी नज़र से आप नहीं देख सकते, ठीक है ना। अदर कंट्रीज में इसको बुरी नज़र से नहीं देखा जाता। I hope आप लोगों का भी नज़रिया बदल रहा होगा और आप लोग भी कोई भी इतनी बुरी नज़र से वो चीज़ नहीं देखोगे, ठीक है ना। ये एक अच्छी न्यूज़ है और बेसिकली लव है तो सब कुछ है, ठीक है।
तो we all spreading the love, ठीक है। सो यहाँ पे बेसिकली न्यूज़ क्या थी कि है, और ये भी बात है कि वो जो जॉरिस बॉन्सन है वो पचपन साल के हैं और जो उनकी फियांसे है वो नियर अबाउट थर्टी टू ईयर की हैं, ठीक है। और वो, आ, उन्होंने बेबी को जन्म दिया है, ठीक है। तो ये एक छोटी सी न्यूज़ थी जो मुझे बताना था आप लोगों को। चलिए हम लोग अगली न्यूज़ पे चलते हैं। यहाँ पे अगली न्यूज़ है यूके की, फिर न्यूज़ है, और यूके की बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। यूके की जो न्यूज़ है कि वहाँ पे जो डेथ है ना यूके में, वो सेकंड हाईएस्ट हो गई इन द यूरोप. अगर यूरोप की बात करें तो यूके, you, Europe में जितनी भी मौतें हुई हैं जिन देशों में, तो इटली के बाद सेकंड नंबर पे अगर डेथ की बात करूँ तो यूके आ गया सेकंड नंबर पे। डेथ की बात कर रहा हूँ, नंबर ऑफ केसेस की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, ठीक है। अब यूके, कुछ लोग समझ रहे होंगे कि यूके में बात कर रहा हूं तो सिर्फ इंग्लैंड की बात कर रहा हूं, जबकि सीधे सीधे इंग्लैंड की बात नहीं है। यहाँ पे यूके में चार कंट्रीज आते हैं। एक मैं बात करता हूं सबसे पहला इंग्लैंड, जिसको आप हमेशा यूके ही समझते हैं, लेकिन इंग्लैंड यूके का पार्ट है, ठीक है। उसके बाद वेल्स, अगला सेकंड कंट्री कौन सा आता है, वेल्स आता है। थर्ड कंट्री कौन सा आता है, स्कॉटलैंड, और चौथा कंट्री आता है नॉर्दर्न आयरलैंड। तो चार कंट्री जो है वो मिल करके यूके यूनाइटेड किंगडम बनाती है बेसिकली, ठीक है। ग्रुप ऑफ कंट्रीज हैं यूनाइटेड किंगडम बनाती हैं, तो यह ध्यान रखना है, ठीक है। अच्छा, मैं बात करता हूं कि यहाँ पे जो टोटल नंबर ऑफ डेथ्स कितनी हुई है वो छब्बीस हजार में से आपसे पूछा नहीं जाएगा, लेकिन मैंने फिर भी एक एहतियात के तौर पे बता दिया है। अच्छा, इसको जो पब्लिश किया है न्यूज़ ने वो किसने किया, पीएचई। पीएचई जो है उसने पब्लिश किया है पब्लिक हेल्थ ऑफ इंग्लैंड, ठीक है। पब्लिक हेल्थ इंग्लैंड यहाँ की एजेंसी है जो बेसिकली इस खबर को बेसिकली पब्लिश किया है। तो नाम ध्यान रखिएगा, पब्लिक हेल्थ इंग्लैंड जो है उस एजेंसी ने पब्लिश किया। आपसे नाम पूछ सकते हैं कि वहां के हेल्थ एजेंसी का नाम क्या है इंग्लैंड की या यूके की, तो पब्लिक हेल्थ इंग्लैंड, ठीक है। चलिए अगली न्यूज़ पे चलते हैं, फिफ्थ न्यूज़ पे। पांचवी खबर क्या है? पांचवी खबर है जी, वो जीएसके ने प्लान किया है कि वो एच, एचयूएल के जो स्टेक है वो बेच देगा। अब यहां पे देखेंगे जीएसके क्या है, जीएसके एक यहां पे बेसिकली एक ड्रग मेकर है, ठीक है, ब्रिटिश ड्रग मेकर है। उसका नाम क्या है, Glaxo Smith Kline, Glaxo Smith Kline नाम है उसका। और ड्रग मेकर है, ड्रग मेकर से ये मैं समझिएगा कि वो बेसिकली अफीम वगैरह सब बनाता है। ड्रग मेकर का यहाँ से मतलब ये है कि वो मेडिसिन में बेसिकली, ठीक है ना, मेडिसिन की जितनी भी उसमें है <clears throat> जितनी भी दवाइयाँ वगैरह बनाता है, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया है, अभी एचयूएल का जो स्टेक है वो बेसिकली कुछ परसेंट जो है वो बेचने का स्टेक जो है वो मार्केट में उतारने का प्लान कर दिया है। और यूनिलीवर के कितने कितना परसेंटेज स्टेक है, देखिए परसेंटेज की बात तो नहीं हुई है, यहाँ पे बात हुई है जो अमाउंट की। तो अमाउंट कितना है, 3.7 बिलियन डॉलर का जो अमाउंट है, ठीक है। तो एक काफी बड़ा अमाउंट है 3.7 बिलियन का अमाउंट। और जो भी इस समय में जब बेसिकली क्या है, इकोनॉमिक जो है वो ज़्यादा नीचे गिर रही है, हर देश की बेसिकली गिर रही है। अभी मैं आपको यूएसए की भी बताऊंगा कि क्या स्थिति है वहां पे, ठीक है। तो ये ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट थी बेसिकली। अच्छा, आगे चलते हैं। यहां पे एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है, जो झटी न्यूज है कि एडीबी ने अप्रूव कर दिया है 346 मिलियन डॉलर का बेसिकली क्या है जो लोन है वो अप्रूव कर दिया है। अब ये किसको किया है ध्यान रखिएगा। एडीबी मतलब Asian Development Bank, Asian Development Bank ने लोन अप्रूव किया है 346 मिलियन डॉलर का, बिलियन नहीं बोल रहा हूं मैं, 346 मिलियन डॉलर का। एक मिलियन में एक दस लाख होते हैं, ठीक है, एक मिलियन में कितने होते हैं, 10 लाख होते हैं। तो 346 मिलियन डॉलर का ऋण जो है वो अप्रूव कर दिया। आप किसको अप्रूव किया? इंडियन गवर्नमेंट को नहीं किया है इन्होंने, महाराष्ट्र स्टेट गवर्नमेंट को किया है, ठीक है। और ये किसके लिए किया है? हाई इलेक्ट्रिसिटी जो पावर ग्रिड है उसको बनाने के लिए बेसिकली किया है। तो ये आपको ध्यान रखना है, हाई इलेक्ट्रिसिटी पावर ग्रिड बनाने के लिए बेसिकली किया है। ये पीटीआई की न्यूज थी, तो ये पीटीआई के बहुत ध्यान रखना है। अच्छा, एडीबी के बारे में थोड़ी सी बात कर लेता हूं। एडीबी क्या है? एशियन डेवलपमेंट बैंक है। इसका मुख्यालय कहां पे है? तो इसका मुख्यालय है फिलीपींस की जो राजधानी है मनीला, मनीला, ठीक है, वनीला नहीं है, फिलीपींस की राजधानी मनीला में इसका मुख्यालय है। तो ये आपको ध्यान रखना है यहाँ पे। अच्छा, मैं इसके बाद बात करता हूं कि इसके जो सेक्रेटरी जनरल है वो कौन है? ताकेहिको नकाओ है, ताकेहिको नकाओ इसके सेक्रेटरी जनरल है। तो ये भी आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। चलिए अगले न्यूज पे चलते हैं, सातवीं न्यूज पे। सातवीं न्यूज कहता है यूएस की जो जीडीपी है वो श्रिंक होके होने वाली है 4.8% होने वाली है इन दिस क्वार्टर, ठीक है। ऐसा बोला गया है, ऐसा प्रिडिक्ट किया गया है यूएसए की तरफ से कि कितनी हो जाएगी, श्रिंक होके 4.8% हो जाएगी। जो जीडीपी है, जीडीपी ग्रोथ की बात नहीं कर रहा हूं, जीडीपी है 4.8% श्रिंक होके हो जाएगी, जिसमें बहुत सारा क्या कहते हैं आपका इकोनॉमिक स्लो डाउन होने वाला है और बहुत सारे लोग ही जो नौकरियां हैं वो दाव पे लग चुकी हैं। देखिए 20 मार्च के बाद मैं बात करूं तो हर कंट्री में लगभग लॉकडाउन है और इंडिया में भी लॉकडाउन है। मैंने आपको बताया था कि जो है इंडिया में तो क्या कहते हैं आईएमएफ ने बोला है कि जो बेरोजगारी दर है वो 7% से घट करके मतलब बढ़ करके कितनी हो जाएगी, 26% तक जा सकती है। 26% बेरोजगारी दर, आप समझ रहे हैं, मतलब करोड़ों लोगों की नौकरियां जा चली जाएंगी, ठीक है, ऐसा बोला गया है। अब देखते हैं आगे आने वाले टाइम में क्या होता है बेसिकली, ठीक है। तो आज की मैं current affair का सेशन यहीं तक रखता हूं। उम्मीद आप लोगों को पसंद आएगा, पसंद तो लाइक करना, ठीक है। और तब तक के चलते हैं, बाय बाय, टेक केयर।